मेरे प्यारे देश्वासियों, आज 28 जून को भारत अपने एक बुद्पूर्व प्रधान मंतरी को स्रधाजली दे रहा है, जिन्होंने एक नाजुग दौर में देश का नेतुरत्व किया, हमारी ये पूर्व प्रधान मंतरी स्री पीवी नरसे राव जी की आज जन्म अब्दी वर्ष की शुरुवात का दीन है, जब हम पीवी नरसे राव जी के बारे में बात करते हैं, तो स्वाभायू की रूप से राजनेता के रूप में उनकी शबी हमारे सामने उभरती है, लेकिन ये भी सचाई है, तो वह नेक भाशाओं को जानते थे, भारतिये ये म से एक थे, लेकिन उनकी जीवन का एक और पहलू भी है, और वो लिखनी है, हमें जानना भी चाहिए, सात्यों नरसे महराव जी अपनी किशोर आवस्ता में ही स्वतंतरता अंदोलन में सामील हो गए थे, जब हैदराबाद के निजाम ने बंदे मातरम गाने की अनुमती दे से निकार कर दिया था, तब उनके खलाब आंदोलन में उन्होंने भी सक्रिय रूप से हिस्सा लिया था, उस समय उनकी उम्र सिर्फ 17 सार थी, छोटी उमर से ही स्रिमान नरसे महराव अन्याय के खलाब आवाज उठाने में आगे थे, अपनी आवाज बुलन करने में कोई को और कसर बाके नहीं छोड़ते थे, नरसमा राव जी की त्यास को भी बहुत अच्छी तरह समझते थे, बहुती साधान प्रुष्ट बुमी से उटकर उनका आगे बढ़ना, सिक्षा पर उनका जोड, सिखने की उनकी प्रभुती और इन सब के साथ, उनकी नेतरुत्व शमत सब कुछ मरनी है, मेरा आगरह है कि नरसमा राव जी की जन्मुष्टाब्दी वर्ष में आम सभी लोग उनके जीवन और विचारों के भारे में ज्यादा से ज्यादा जानने का प्रयास करें, मैं एक बार फिर उन्हें अपनी स्रद्धानली अर्पित करता हूँ